प्यारे दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Practice Set 3.3 का बेसिक। ओके, तो यहाँ पर देखिएगा मैं कौन-कौन से टॉपिक्स आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ। तो देखिएगा हम यहाँ पर बात करने वाले हैं दोस्तों आर्क की। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें हम यहाँ पे समझने वाले हैं, जैसे कि central angle, measure of an arc, और इसके अलावा मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे कुछ थियरम भी डिस्कस करने वाली हूँ। ठीक है, तो सारी चीजें आपको बताऊंगी जो भी इंपॉर्टेंट होगा हमारे क्वेश्चन सॉल्विंग के लिए। ठीक है, तो चलिए फिर इस वीडियो को हम शुरू करते हैं फाइनली। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हम बात करने वाले हैं फर्स्ट ऑफ ऑल किसकी बात करेंगे, तो यस एवरीवन हम यहाँ पे बात करने वाले हैं आर्क की। तो ये आर्क किसको कहा जाता है जरा हम समझने की कोशिश करेंगे। तो देखो यहाँ पर मैंने क्या किया ना, एक सर्कल बना दिया, आप देख सकते हो, लो भाई सर्कल बना दिया। फिर उसके बाद मैंने ये सर्कल में ना एक सीकेंट बनाया। सीकेंट आपको पता है ना क्या होता है, सीकेंट क्या होता है, सीकेंट हमारे सर्कल को इंटरसेक्ट करता है। जैसे आप देख सकते हो, ये देखो ये वाली जो लाइन है, जैसे मान लेते हैं कि ये है लाइन एल, बराबर। तो ये लाइन एल क्या कर रहा है, हमारे सर्कल को इंटरसेक्ट कर रहा है। कहाँ कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है, ये वाले पॉइंट पे और ये वाले पॉइंट पे। मान लेते हैं कि ये है पॉइंट पी, ठीक है, ये पी है, पी, और दूसरा पॉइंट क्या है बच्चे, ये हमारा क्यू है। ओके, तो इसको हम क्या कहेंगे, ये वाली लाइन जो है इसको हम क्या कहेंगे दोस्तों, सीकेंट कहेंगे, बराबर। अब देखो ये सीकेंट ने क्या किया है, हमारे इस सर्कल को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। आप देख सकते हो, एक तो ये ऊपर वाला हिस्सा, दूसरा ये नीचे वाला हिस्सा। देखो मैं आपको बताती हूँ, एक तो ये ऊपर वाला हिस्सा है ना, आप देख सकते हो, बराबर, और दूसरा ये नीचे वाला हिस्सा, इसको थोड़ा अलग कलर में करते हैं। लो देखो ये दूसरा, ये नीचे वाला हिस्सा, बराबर। तो ये जो हिस्से आप देख रहे हो ना, ये जो आप पार्ट देख रहे हो सर्कल के, इन्हीं को हम क्या कहते हैं बच्चों, इन्हीं को हम कहते हैं आर्क। समझ में आया? तो आर्क ऑफ अ सर्कल क्या होता है, तो आर्क ऑफ अ सर्कल ना हमारा क्या होता है, सर्कल का पार्ट होता है। जैसे आप देख सकते हो ये पी क्यू क्या है दोस्तों, इसका नाम लिखना हुआ तो हम कैसे लिखेंगे, आर्क पी क्यू। इसको हम क्या कहेंगे, देखो कुछ इस प्रकार से इसका नाम आप लिखोगे, इसको आप कहोगे दोस्तों आर्क पी क्यू, ठीक है। ये क्या है, ये है आर्क, यानी कि पार्ट ऑफ अ सर्कल। वैसे ही यहाँ पर ये भी क्या है, ये भी एक हिस्सा है। तो अब इसका नाम कैसे लिखेंगे, क्या हम इसका नाम ऐसे लिखेंगे आर्क पी क्यू, ऐसे करके लिखेंगे क्या? तो नहीं भाई, गलत हो जाएगा, क्योंकि आपने इसको लिखा आर्क पी क्यू, ये तो समझ में आता है, लेकिन इसको भी आर्क पी क्यू लिखोगे तो हमें कैसे मालूम आप किसकी बात कर रहे हो। इसीलिए हमें ना यहाँ पे एक और इधर पॉइंट लेना पड़ेगा। चलो मैंने यहाँ पे एक्स ले लिया, और इस आर्क का नाम आप कैसे लिखोगे, तो ऐसे लिखोगे आर्क पी एक्स क्यू, ठीक है। बात समझ में आई, कैसे लिखोगे, पी एक्स क्यू, ओके। तो आर्क क्या होता है, पार्ट ऑफ अ सर्कल, यानी सर्कल का ही पार्ट होता है, बराबर। बात समझ में आ गई, यहां तक आप समझ गए ना, चलो अच्छी बात है, बहुत अच्छे। अब चलो यहाँ पे कुछ और बातें हम समझते हैं, जैसे कि again we have a circle and this is a Uh, क्या है कि सीकेंट है। सीकेंट ने क्या किया है, हमारे सर्कल को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। जैसे कि आप देख सकते हो, एक तो ये ऊपर वाला पार्ट, लो भैया एक नीचे वाला पार्ट, ठीक है, और दूसरा हमारा कौन सा पार्ट है दोस्तों, दूसरा हमारा ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट, ठीक है। तो इस सेकेंड ने क्या किया है, हमारे सर्कल को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, यानी कि ये आर्क बना दिए, ये पहला आर्क है और दूसरा ये ऊपर वाला आर्क है, ठीक है। इस आर्क का नाम लिखना हुआ तो कैसे लिखोगे, चलो नाम लिखने का तरीका बताती हूँ। तो इस आर्क का नाम जो है ना बच्चों, वो आप ऐसे लिख सकते हो आर्क। देखो इसका नाम लिखने के हमारे पास दो तरीके हैं। कैसे, आप बस ए बी लिखोगे ना तो भी चलेगा, आप ऐसे आर्क ए बी भी बस लिख सकते हो, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो, क्योंकि इसमें एक्स आ रहा है ना, तो आप ऐसे ए एक्स बी करके लिख सकते हो, ठीक है। देखो यहाँ से आपको देख करके एक बात समझ में आ रही होगी, जैसे इसमें आप देखिएगा, इसमें देखो ये वाला जो आर्क आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये आपको बड़ा आर्क दिखाई दे रहा होगा और ये छोटा आर्क दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। इनके ना स्पेशली नाम होते हैं, जो बड़ा वाला आर्क होता है ना, इसको हम कहते हैं बच्चे मेजर आर्क। क्या कहते हैं, मेजर आर्क कहते हैं। और जो छोटा वाला आर्क होता है उसको हम कहते हैं दोस्तों माइनर आर्क। क्या कहते हैं भाई, माइनर आर्क कहते हैं, ठीक है। तो देखो जब भी हम मेजर आर्क की बात करेंगे ना, तो आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि मेजर आर्क में जो सर्कल का सेंटर होता है ना, वो उसके अंदर होता है, ठीक है, यानी वो उस वाले हिस्से में आता है। और जो माइनर आर्क है ना, वो सेंटर से अलग आपको दिखाई देगा। देखो इसके अंदर सेंटर आ रहा है क्या, नहीं ना, यानी कि ये माइनर आर्क है, बराबर। और देखो इसमें सेंटर आ रहा है, यानी कि ये वाला, ये वाला जो हमारा आर्क है वो कैसा आर्क है बच्चे, वो हमारा मेजर आर्क है, ठीक है, समझ में आया। तो देखो जब भी हम मेजर आर्क को लिखते हैं ना, आप हमेशा ध्यान में रखिएगा कि जब माइनर आर्क की बात होगी तो इसको हम ऐसे भी लिख करके दिखा सकते हैं, या फिर हम थ्री लेटर से भी लिख सकते हैं। जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पे एक और पॉइंट, पॉइंट जेड, ठीक है, तो आप इसको ना ऐसे भी लिख करके देखो आर्क पी क्यू भी लिख सकते हो और आप ऐसे भी लिख सकते हो आर्क पी जेड क्यू, ठीक है, ऐसे लिखोगे तो भी चलेगा, बराबर। लेकिन अगर मैं मेजर आर्क की बात करूं तो याद रखो मेजर आर्क जो है, अब क्योंकि इसमें सेंटर भी आ रहा है, ये बड़ा वाला आर्क है, है ना, तो आपको इसका नाम कैसे लिखना पड़ेगा, ऐसे लिखोगे पी एक्स क्यू, यानी याद रखना इसमें ना थ्री लेटर्स तो आते ही हैं, ओके। यानी माइनर आर्क को आप दो लेटर से भी लिख करके दिखा सकते हो, क्योंकि वो समझ में आ रहा है, दो लेटर से लिखा मतलब आप ये वाले आर्क की बात कर रहे हो, ठीक है। लेकिन जब मैं मेजर आर्क की बात करूंगी ना तो आपको तीन लेटर से दिखाना ही पड़ेगा, ठीक है, समझ में आया। तो यहाँ पे वही सारी कुछ बातें हैं, जैसे कि आप इसका नाम ये देखो आर्क ए एक्स बी हमें समझ में आ रहा है, या फिर आप इसका नाम ऐसे भी लिख सकते हो क्योंकि ये माइनर आर्क है ना, ये क्या है भाई, ये हमारा, ये नहीं, ये देखो ये वाला आर्क, ठीक है, ये जो मुझे दिखाई दे रहा है ये मेरा माइनर आर्क है, बराबर। और ये जो ऊपर वाला आपको दिखाई दे रहा है इसको हम क्या कहेंगे बच्चों, इसको हम कहेंगे मेजर आर्क, ठीक है। अब क्योंकि ये माइनर आर्क है तो हम इसको ऐसे भी लिख करके दिखा सकते हैं आर्क ए बी, बस ए बी लिखा मतलब ये दो लेटर्स का यूज करके लिखा है, इट्स ओके नो प्रॉब्लम। या फिर आपने ये तीन लेटर से लिखा तो भी चलेगा, कोई बात नहीं है। लेकिन जब मेजर आर्क की हम बात करेंगे ना तो आपको स्पेशली ध्यान रख के ए वाई बी ही लिखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने गलती से भी आर्क ए बी लिख दिया तो माना जाएगा कि आप माइनर आर्क की बात कर रहे हो, मेजर आर्क की बात नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ से आपको इतनी ही बातें ध्यान में रखनी थी कि आर्क क्या होता है, पार्ट ऑफ अ सर्कल, ठीक है। सेकेंड क्या करता है हमारे, मतलब सेकेंड ने क्या किया, हमारे इस सर्कल को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, एक हमारा माइनर आर्क, दूसरा मेजर आर्क, ठीक है। तो मेजर आर्क और माइनर आर्क आप लोग याद रखिएगा। तो देखो यहाँ पे हम एक बार पढ़ लेते हैं जरा क्या क्या बातें लिखी गई हैं। देखिए यहाँ से if the centre of a circle is is one side of the secant then the arc on the side of the centre is called major arc. यानी कहने का मतलब क्या है, जो सेंटर होता है ना, सेंटर, ठीक है, अगर वो क्या होता है, मान लीजिए जैसे हम इस सेंटर की बात करेंगे, सेंटर किसमें है, इस वाले साइड में है, मतलब इस वाले हिस्से में है, तो ये वाला जो आर्क मेरा कहलाएगा ना दोस्तों, ये होगा हमारा मेजर आर्क, ठीक है। और फिर माइनर यानी छोटा आर्क कौन सा होगा, तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है and the arc which is on the other side of the centre, मतलब जो सेंटर के दूसरे साइड में होता है उसको हम कहते हैं दोस्तों माइनर आर्क, यानी जो सेंटर के साइड में होता है वो मेजर आर्क हो जाएगा, और जो सेंटर के दूसरे साइड में होता है उसको हम कहेंगे माइनर आर्क, ठीक है, समझ में आ गया। और यहाँ पे नाम लिखने का तरीका तो मैंने आपको बता ही दिया, देखो यहाँ पे लिखा भी है कि हम माइनर आर्क को ए एक्स बी ऐसे भी करके लिख सकते हैं या फिर हम इसको आर्क ए बी भी करके लिख सकते हैं, चलेगा। लेकिन अगर मेजर आर्क की बात करूं तो देखो ये जो ए वाई बी है ना, ये हमारा मेजर आर्क है और ये वाला ए एक्स बी क्या है, माइनर आर्क है, ठीक है। अब इसको लिखने का तरीका मतलब कैसे हमें कंफ्यूजन हो सकता है ना कि हम किसकी बात करें, अगर बस ए बी लिखा तो, इसीलिए माइनर आर्क के टाइम पे आप ए बी लिखे तो चलेगा, लेकिन मेजर आर्क के टाइम पे आपको थ्री थ्री लेटर्स का यूज करना ही पड़ेगा, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आ गई, समझे ना अच्छे से। चलो अब हम थोड़ा आगे चलते हैं और हम यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों, किसकी बात करेंगे। अच्छा देखो इसमें ना एक और पॉइंट मैं ऐड कर देती हूँ, जैसे हमारे पास क्या है, again we have a circle, ठीक है भाई, हमारे पास सर्कल है, अच्छी बात है, रुको रुको इसको हटाएं तो पहले, हम्म, ये तो पूरा ही हट गया। चलो ये मेरे पास क्या है दोस्तों, मेरे पास ये सर्कल है, इसका ये सेंटर है, आप देख सकते हो, ठीक है, ये है मेरा सेंटर ऑफ द सर्कल, बराबर। अब मैंने क्या किया, जो मेरा सीकेंट है ना उसको मैंने यहाँ से पास करवाया। कहाँ से पास किया भाई, यहाँ से, इसका जो सेंटर था ना यहाँ से मैंने पास करवाया, ओके। तो आप देख सकते हो, क्या देख सकते हो, यहाँ पर ये जो सीकेंट है ना, इसने क्या किया है, इसने हमारे सर्कल को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया है। आप देखो ध्यान से, क्योंकि ये हमारा सेंटर से होकर के जा रहा है, बराबर। तो ये वाला जो आर्क है दोस्तों, देखो ये वाला आर्क और ये वाला आर्क दोनों आपस में इक्वल हो जाएंगे ना, समझ रहे हो कि नहीं आप सभी लोग। तो हाँ, ये बात भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसमें मैं आपको अभी मेजरमेंट वगैरह सब कुछ बताने वाली हूँ, तो इसके ऊपर मैं आऊंगी बहुत ही जल्द। ये जो है ना, जैसे हम जानते हैं कि पूरा जो सर्कल है वो थ्री सिक्सटी का होता है, तो ये वाला जो इतना हिस्सा है वो वन, वो 180 का होगा और ये वाला जो इतना हिस्सा है वो 180 का होगा। अभी मैं आपको बताऊंगी थोड़ी देर बाद मैं इसके ऊपर आती हूँ, चिंता मत करो, ठीक है। इसको और भी डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी। अभी हम थोड़ा आगे चलते हैं और यहाँ पे हम बात करते हैं सेंट्रल एंगल की। तो बच्चे ये हमारा सेंट्रल एंगल क्या होता है, देखो यहाँ पे सेंट्रल एंगल के बारे में बताया गया है। एंगल तो आप सभी लोग जानते हो, जैसे मैंने यहाँ पे ये बनाया, <laughs> ये देखो ये, ये मैंने जो बनाया है इसको हम क्या कहेंगे बच्चे, एंगल कहेंगे। यहाँ पे जो बन रहा है दिस इज माई एंगल, ठीक है। ये देखो ये एंगल है, इसको भी हम एंगल कह सकते हैं, है ना। देखो यहाँ पे ये एंगल है, ये एंगल है, बराबर। तो अभी सेंट्रल एंगल किसको कहा जाता है, तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है कि when the vertex of an angle is a centre of a circle it is called a central angle. यानी कहने का मतलब क्या है, देखो आपको पता है एंगल में वर्टेक्स क्या होता है। जैसे मैंने ना यहाँ पे एक एंगल बनाया, लो भाई बना दिया, ठीक है। मान लेते हैं कि यहाँ पर है मेरा पॉइंट ए, ये है बी एंड ये है मेरा पॉइंट सी, ठीक है। अब मैंने आपसे पूछा कि बताओ इसमें वर्टेक्स ऑफ एंगल क्या होगा, यानी एंगल का जो वर्टेक्स है ना वो क्या होगा। तो आपका जवाब क्या होना चाहिए, बोलो वर्टेक्स क्या होगा भाई? यस एवरीवन, एंगल बी, ये जो आपको बी दिखाई दे रहा है ना पॉइंट बी, ये हमारा हो जाएगा वर्टेक्स ऑफ दिस एंगल, ठीक है। वर्टेक्स हम इसी को कहते हैं। यहाँ पे देखो मैं एक एंगल बना रही हूँ, लो मैंने ऐसे करके बना दिया। यहाँ पे हम ले लेते हैं पी, यहाँ पे मैंने क्यू ले लिया, यहाँ पर मैंने आर ले लिया। मैंने आपसे पूछा कि बताओ इस एंगल का वर्टेक्स क्या है, तो आपका जवाब क्या होगा? यस एवरीवन, एंगल, एंगल नहीं, point P is the vertex of this angle, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि अगर किसी एंगल में वर्टेक्स क्या होता है, सेंटर ऑफ द सर्कल, यानी सर्कल का सेंटर अगर वर्टेक्स रहेगा ना तो फिर हम ऐसे एंगल को क्या कहेंगे दोस्तों, सेंट्रल एंगल कहेंगे, ठीक है। मैं आपको बना करके बताती हूँ। ये देखो ऑलरेडी आपको ये धुंधला धुंधला जैसा कुछ दिख रहा होगा, मैं इसी में ड्रॉ करती हूँ, अभी देखना। हाँ, आपको समझ में आएगा बहुत अच्छे से सेंट्रल एंगल के बारे में, ठीक है। बिल्कुल भी टेंशन मत लो, रुको। ये मैंने यहाँ पे सर्कल बना दिया, हाँ जी हाँ बना दिया, लो बना दिया, थोड़ा ठीक से कर दूँ, हाँ ये मैंने यहाँ पे सर्कल बना दिया। फिर उसके बाद अभी देखो मैं एंगल बना रही हूँ, ये है इसका centre, centre of the circle is point O, okay जी। फिर यहाँ पर मैंने एक इस प्रकार से लाइन खींच दी, ओके खींच दिया मैंने, नो प्रॉब्लम। फिर मैंने यहाँ से एक लाइन खींच दी, लो ये भी खींच दिया, ठीक, ओके। तो अब ध्यान दो, यहाँ पर ध्यान दो, ये एंगल है हमारा, कौन सा एंगल है भाई, ये है आपका एंगल, ये जो आप देख रहे हैं एंगल थीटा है ना, ये हमारा एंगल है। अब ध्यान से देखो ये एंगल का जो वर्टेक्स है ना वो क्या होगा, हमारे पास एंगल क्या है, एंगल है ए ओ बी। देखो भाई हमारे पास है एंगल ए ओ बी, तो इसका वर्टेक्स क्या होगा बच्चे, बीच में क्या आ रहा है, ओ आ रहा है ना, यानी कि ये हो जाएगा वर्टेक्स। और वर्टेक्स क्या है, सेंटर ऑफ द सर्कल। आप देखो सर्कल का सेंटर है पॉइंट ओ और ये हमारे एंगल का वर्टेक्स भी है, इसीलिए हम क्या कह सकते हैं, इसीलिए हम कह सकते हैं कि ये जो यहाँ पे एंगल बनाया गया है ये है आपका दोस्तों सेंट्रल एंगल। समझ में आया, क्या कहेंगे हम इसको, इस वाले एंगल को कहेंगे सेंट्रल एंगल, ठीक है। क्लियर हुआ आप सभी लोगों को? देखो यहाँ पे लिखा है कि O is the centre of the circle and angle AOB is a central angle, okay. इतनी बातें क्लियर है, चलो अच्छी बात है। अब जैसे हमने देखा था कि सीकेंट क्या कर रहा था, हमारे, अ, सर्कल को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहा था, दो आर्क में डिवाइड कर रहा था ना, एक तो मेजर आर्क दूसरा माइनर आर्क। तो जैसे सीकेंट डिवाइड करता है सर्कल को आर्क में, वैसे ही ये जो आपका सेंट्रल एंगल है ना ये भी डिवाइड करता है हमारे सर्कल को माइनर आर्क और मेजर आर्क में। अब माइनर मतलब क्या होता है भाई, छोटा, मेजर यानी बड़ा। तो देखो बड़ा आर्क इसमें कौन सा होगा और छोटा आर्क कौन सा होगा, इसको समझिएगा जरा ध्यान से। देखिए ये जो आपको दिखाई दे रहा है, अब इसने क्या किया, इसने सर्कल के अगेन दो हिस्से कर दिए हैं, एक तो बच्चे ये वाला हिस्सा है और दूसरा ये बड़ा वाला हिस्सा है, ठीक है। तो ये जो बड़ा वाला हिस्सा है ना बच्चे, इसको हम कहेंगे मेजर आर्क, इसको हम क्या कहेंगे दोस्तों, मेजर आर्क कहेंगे। और बाकी ये जो छोटू वाला हिस्सा है ना, इसको हम कहेंगे माइनर आर्क, ओके। तो ये माइनर आर्क है और ये जो इतना बड़ा आपको दिखाई दे रहा है इसको हम कहेंगे बच्चे मेजर आर्क, ठीक है। बात समझ में आई? तो यही है, देखो लिखा है ना, like secant a central angle also divides a circle into two arc, मतलब ये दो आर्क में डिवाइड करता है, one is the major arc and the other one is minor arc, okay. Clear हुआ आपको, है ना, वेरी सिंपल कॉन्सेप्ट। चलो आगे बढ़ते हैं।
आगे हम बढ़ेंगे और यहाँ पे बात करेंगे measure of an arc. Arc का मेजरमेंट, मान लीजिए आर्क का मेजरमेंट आपको निकाला है, जैसे हमारे पास सर्कल है, सर्कल में माइनर आर्क है और मेजर आर्क है, ठीक है। तो मान लीजिए अगर आपके पास मेजर आर्क का मेजरमेंट दिया गया है कि वो कितने डिग्री का है, तो हम क्या उसकी मदद से माइनर आर्क का मेजरमेंट निकाल सकते हैं, मतलब निकाल निकाल सकते हैं? तो आपका आंसर होगा यस, हम निकाल सकते हैं। कैसे, आपको बताती हूँ। पहले इसका जो बेसिक है ना वो आप समझो। जैसे देखो आपको मालूम होगा, क्या मालूम होगा कि ये जो हमारा पूरा सर्कल है ना दोस्तों, अच्छा ये सर्कल कैसे बना, जैसे मैं यहाँ पे खड़ी हूँ, ठीक है, अब मुझे एक राउंड घूमना है तो मैं क्या करूंगी, पूरा ऐसे ऐसे करके एक बार मैं ऐसे करके घूम जाऊंगी, है ना। यानी कि मैं अपने जगह पे कितना डिग्री घूमी हूँ, 360 डिग्री घूमी हूँ, है ना, क्योंकि मैंने पूरा एक चक्कर कंप्लीट कर लिया। वैसे ही देखिएगा, ये देखो ये मेरे पास सर्कल है, सर्कल का सेंटर क्या हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा हमारे सर्कल का सेंटर, आप देख सकते हो, ठीक है। तो अगर मैं पूरा एक चक्कर, मतलब अगर मैं पूरे सर्कल की बात करूँ तो इसका मेजरमेंट कितना होता है, 360 डिग्री का होता है। यानी ये जो पूरा सर्कल का मेजरमेंट है ना दोस्तों, वो कितना होगा, वो होगा 360 डिग्री का, ठीक है। अच्छा एक और बात सुन लो, जो हमारे आर्क के मेजरमेंट है ना दोस्तों, वो डिग्री में मेजर किए जाते हैं। किसमें, डिग्री में। जैसे मान लो यहाँ पे है, ऐसे आप लिखोगे measure of arc A B, ठीक है। तो इसका, इसका जो मतलब वैल्यू होगा, मेजर होगा, वो आप किस में लिखोगे, डिग्री में लिखोगे। 60 डिग्री हो सकता है, 50 डिग्री हो सकता है, 100 डिग्री हो सकता है, ऐसे याद रखिएगा, ठीक है। तो जो आर्क का मेजरमेंट होता है ना दोस्तों, वो हम इसके बेसिस पे फाइंड करने की कोशिश करेंगे। आप याद रखना पूरे सर्कल का मेजरमेंट कितना होता है, 360 डिग्री। तो आइए अब एक एक करके हम सारी चीजों को देखते हैं। सबसे पहले तो ये सेंट्रल एंगल की हम बात कर लेते हैं, मतलब सेंट्रल एंगल की। तो देखो यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ, जैसे ये हमारा सेंट्रल एंगल है, आप देख सकते हो एंगल ओ ए ओ बी, ठीक है। तो अब इसके करस्पॉन्डिंग में जो ये माइनर आर्क होगा ना, माइनर आर्क क्या है भाई ये, ठीक है। तो इस आर्क का मेजरमेंट क्या हो जाएगा, तो इस एंगल का जितना मेजरमेंट होगा, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर जो एंगल ए ओ बी है ना बच्चे, ये हमारा कितना है, ये है थीटा। तो इसके करस्पॉन्डिंग में जो माइनर आर्क होगा, याद रखो मैं मेजर की बात नहीं कर रही बल्कि माइनर की बात कर रही हूँ। तो ये जो माइनर आर्क है ना वो भी इसके इक्वल हो जाएगा। यानी आप कैसे लिखोगे कि measure of arc, minor arc क्या है बच्चे, ए, ए बी है, ए बी है ना, आप इसको ए पी बी भी बोल सकते हो क्योंकि यहाँ पे पी आया है, या फिर ए बी बोलोगे तो भी चलेगा। तो चलो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ A B, measure of arc A B कितना हो जाएगा बच्चे, थीटा के इक्वल हो जाएगा। यानी कहने का मतलब क्या है कि सेंट्रल एंगल के इक्वल में क्या होता है, उसके करस्पॉन्डिंग जो माइनर आर्क होता है उसका मेजरमेंट होता है, ठीक है। आप देखो यहाँ पे वही बातें लिखी गई है, पहला पॉइंट देखेंगे ध्यान से, measure of a minor arc, मतलब माइनर आर्क का मेजरमेंट किस, किसके इक्वल होता है, is equal to the measure of its corresponding central angle, यानी उसके करस्पॉन्डिंग में जो सेंट्रल एंगल होता है उसके मेजरमेंट के वो इक्वल होता है, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो measure of central angle A O B is theta, आप देख सकते हो थीटा क्या है, थीटा को हम मतलब ऐसे एंगल दिखाने के लिए मतलब एंगल को रिप्रेजेंट करने के लिए इसका यूज करते हैं। तो अगर एंगल ए ओ बी है theta, then minor arc A P B, देखो ए पी बी यानी कौन से आर्क की बात की जा रही है भाई, ये वाले आर्क की बात की जा रही है, तो ये भी कितना हो जाएगा दोस्तों, थीटा हो जाएगा, ठीक है। तो ये होता है आपका सेंट्रल एंगल के करस्पॉन्डिंग में जो माइनर आर्क होता है उसका मेजरमेंट, ठीक है, समझ में आया। तो फर्स्ट पॉइंट आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम बात करते हैं सेकंड पॉइंट की। तो सेकंड पॉइंट में क्या बोला गया है भाई, तो देखो मैं आपको बताती हूँ सेकंड पॉइंट में क्या बोला गया है। जैसे अभी सुनना ध्यान से, हाँ इसे में जरा सुन लो आप लोग। जैसे कि देखो मैंने आपको बताया कि जो हमारा पूरा सर्कल होता है वो होता है 360 डिग्री का, ठीक है भाई, समझ में आ गया। तो देखो अब पूरे सर्कल में से पूरा सर्कल 360 का होता है। अब क्योंकि हमें मालूम है ये वाला जो आर्क है ना इसका मेजरमेंट कितना है दोस्तों, थीटा है। और तो फिर हमें क्या करना है, ये वाला जो आर्क है देखो ये वाला आर्क, this this arc, ठीक है, इसका मेजरमेंट हमें फाइंड करना है। तो हम कैसे निकाल सकते हैं, इट्स वेरी ईजी। देखो हमें क्या करना है, यहाँ पे हम लिखेंगे मेजर ऑफ आर्क, आर्क का नाम बताओ क्या होगा, ए क्यू बी, ठीक है, क्या लिखेंगे बच्चे, ए क्यू बी, बराबर। तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, अब पूरा जो हमारा सर्कल का मेजरमेंट है वो होता है 360 डिग्री। तो 360 में से हम क्या करेंगे, ये जो थीटा है ना, क्योंकि देखो ये पूरा है 360, अब 360 में से हमें क्या चाहिए, हमें बस इतना हिस्सा चाहिए, ये हिस्सा नहीं चाहिए। तो ये हिस्सा मुझे मालूम है कितना है थीटा, तो मैं क्या करूंगी 360 में से थीटा को माइनस कर दूंगी और मुझे ये मेजर आर्क का मेजरमेंट मिल जाएगा। यानी कहने का मतलब क्या है, देखो यहां से ना एक फॉर्मूला हम बहुत आसानी से डिराइव कर सकते हैं, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। देखो <clears throat> यहां पर क्या होता है ना कि मेजर ऑफ अ सर्कल, ठीक है, मेजर ऑफ सर्कल ये किसके इक्वल होता है दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ। देखो यहाँ पे आप लिखोगे या फिर ऐसे लिखो, <clears throat> देखो ऐसे लिखो, measure of measure of major arc, यहाँ पे मेजर मैंने लिखा हुआ है भाई, देखो प्रोनाउंसिएशन सेम है लेकिन दोनों का स्पेलिंग अलग है, तो ध्यान देना। Measure of major arc plus measure of minor arc, ठीक है, ये दोनों मिला करके किसके इक्वल होते हैं, जानते हैं आप सभी लोग, 360 के इक्वल होते हैं। इट्स वेरी सिंपल, आपको बताती हूँ। देखो जैसे we have a circle like this, ठीक है, हमारे पास ये सर्कल है। अब मैंने यहाँ पे एक सीकेंट ड्रॉ कर दिया, सीकेंट ने क्या किया, इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। एक तो हो गया हमारा माइनर आर्क, दूसरा हो गया बच्चों हमारा मेजर आर्क, ठीक है। अब क्योंकि हमें पता है इस पूरे सर्कल का मेजरमेंट होता है 360 डिग्री का, तो अगर मैं माइनर आर्क, देखो माइनर आर्क, माइनर आर्क मतलब ये वाला, ठीक है, माइनर आर्क और मेजर आर्क को प्लस करूँ ना तो ये किसके इक्वल होगा, ये 360 डिग्री के इक्वल हो जाएगा, बिकॉज वी नो दैट कि मेजरमेंट ऑफ अ मतलब सर्कल इज 360 डिग्री। समझ में आया? तो यहाँ से ये फॉर्मूला हमने डिराइव किया जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप लिख करके जरूर लिख रख लीजिएगा कि measure of measure of major arc plus measure of minor arc which is equal to 360 degree. तो देखो यहाँ पे वही सारी बातें कुछ दी गई थी, हम पढ़ेंगे जरा और समझने की कोशिश करेंगे। अच्छा मुझे एक बात बताओ, चलो ये हमने बता दिया, ठीक है। अब सुनना, यहीं से हम सारे फॉर्मूलों को डिराइव करेंगे, फिर आपको ये जो पॉइंट है ना, ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है वो खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। देखिए, अगर मान लीजिए, मान लेते हैं कि हमारे पास है मेजर आर्क, ठीक है, हमें माइनर आर्क निकालना है, तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या बनेगा, बोलो क्या बनेगा? हम जो मेजर ऑफ माइनर आर्क है इसको इस साइड रखेंगे, बराबर, और जो मेजर आर्क का मेजरमेंट रहेगा इसको हम उस साइड भेज देंगे। यानी अगर हमें ये निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, 360 में से माइनस करना पड़ेगा। किसको माइनस करना पड़ेगा, इसको बोलो तो इधर जाइए, इधर प्लस में, जब उधर गया तो माइनस में हो जाएगा। यानी हम माइनस करेंगे मेजर आर्क के मेजरमेंट को। यानी अगर हमें माइनर आर्क का मेजरमेंट निकालना है तो 360 में से हम मेजर आर्क के मेजरमेंट को माइनस कर देंगे। या फिर मान लीजिए हमें फाइंड करना है मेजर ऑफ मेजर आर्क, मतलब जो मेजर आर्क है, जो बड़ा वाला आर्क है, इसका मेजरमेंट अगर हमें निकालना है तो हम क्या करेंगे, इसको यहीं पे रहने देंगे और माइनर आर्क को कहेंगे तो उधर जा, ठीक है। तो माइनर आर्क जब उधर जाएगा तो यहाँ पे जाके 360 में से वो माइनस हो जाएगा, 360 माइनस माइनर आर्क, ठीक है, समझ में आया? तो ये बात यहाँ पर हो जाती है। अब देखो, अब आपको पक्का समझ आ जाएगा। देखो क्या लिखा है, मेजर ऑफ मेजर आर्क, यानी अगर हमें मेजर आर्क का मेजरमेंट निकालना है तो क्या करना होगा, 360 में से माइनस करना होगा। किसको माइनस करना होगा, तो उसके करस्पॉन्डिंग में जो आपका माइनर आर्क होगा ना, उसके मेजरमेंट को हमें माइनस करना होगा। देखो मैंने आपको यही तो बताया था, इधर मेजर आर्क निकालना है तो माइनर आर्क के मेजरमेंट को माइनस कर दो, ठीक है। तो ये दूसरा पॉइंट हो गया। जैसे कि आप इस फिगर में भी नोटिस कर सकते हो, जो हमारा मेजर आर्क है, मैंने आपको बताया भी था, ए क्यू बी हमें निकालना है तो क्या हो जाएगा वो, ए क्यू बी, ठीक है, वो क्या होगा, 360 माइनस थीटा होगा, समझ आ रहा है। तो यहाँ पे वही लिखा हुआ है, इसी फिगर के बारे में ही बातें बताई गई हैं। चलो समझ गए ना। फिर यहाँ पे अगले की हम बात करते हैं, चलो ये तो आप समझ गए, और माइनर आर्क निकालना है तो वही 360 माइनस मेजर आर्क करना पड़ेगा आप सभी लोगों को, ठीक है। और ये समझ लो, measure of a complete circle is 360 degree, जैसे कि मैंने आपको बताया। अब ये क्या है, जो मैंने पीछे छोड़ा था ना, वो है ये measure of a semi circular arc. Yes everyone, semi circular arc हम किसको कहते हैं, तो इसको कहते हैं। ये जो मैंने यहाँ पर छोड़ा था, ये देखो, ये है हमारा सेमी सर्कुलर आर्क। समझ में आया क्यों? क्योंकि देखो ये दोनों आपस में इक्वल ही रहेंगे, इसका लेंथ, अरे भैया रुक जा, इसका लेंथ और फिर ये जो आपको ऊपर दिखाई दे रहा है इसका लेंथ, दोनों का लेंथ क्या होगा बच्चों, इक्वल ही होगा। क्यों? क्योंकि ये जो सीकेंट है ना वो हमारे सेंटर से होकर के जा रहा है। तो ऐसे आर्क को हम क्या कहते हैं दोस्तों, सेमी सर्कुलर आर्क कहते हैं, सेमी सर्कुलर आर्क कहते हैं, ठीक है, सेमी सर्कुलर आर्क। ओके, बात समझ में आई? क्योंकि देखो जब आधा आधा सर्कल होता है तो उसको हम कहते हैं ना सेमी सर्कल, वैसे ही आर्क रहेगा तो सेमी सर्कुलर आर्क कहेंगे। और याद रखिएगा जो हमारे सेमी सर्कुलर आर्क होते हैं ना, उनका मेजरमेंट कितना होता है भाई, 180 डिग्री होता है। जैसे इस वाले आर्क का मेजरमेंट कितना होगा, जैसे इसका हम नाम लिख देते हैं, मान लीजिए ए, यहाँ मैंने लिख दिया बी, यहाँ पे लिखा मैंने सी, यहाँ पे लिख दिया मैंने डी, ठीक है। तो ये जो ए बी सी है ना, देखो major arc A B C, इसका मेजरमेंट कितना हो जाएगा अब, क्योंकि ये सेमी सर्कुलर आर्क है ना, इसीलिए ये होगा हमारा 180 डिग्री का। एंड इसके अलावा ए डी सी, देखो measure of arc ए डी सी ये भी कितना हो जाएगा भाई? ये भी हमारा 180 डिग्री का हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाता है, यहाँ पर आप देख लो, मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है कि measure of a semi circular arc that is of semi circle is 180 degree, ठीक है। चलो तो I hope so यहाँ तक सारी बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं दोस्तों, कौन से टॉपिक की हम बात करेंगे? Congruence of arc. Yes everyone, यहाँ पे जो आर्क की कॉन्ग्रुएंसी होती है ना, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे कि किस आर्क को हम कॉन्ग्रुएंट कह सकते हैं और किसको नहीं कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये फिगर बना हुआ है, जैसे कि आप देख भी सकते हो। अब मैं आप लोगों को कुछ बातें बताती हूँ, ये देखो, चलो हम इसकी बात करेंगे। देखो वी हैव टू सर्कल्स, एक ये छोटा वाला सर्कल है, दूसरा ये बड़ा वाला सर्कल है, ठीक है। तो अभी सब ध्यान, हर जगह से ध्यान हटाओ, अभी आपका फोकस होना चाहिए यहाँ पर, ठीक है। ये देखो बच्चे, ये हमारा क्या है, सेंट्रल एंगल, आप देख सकते हो ये वाला एंगल, ये जो एंगल है ना, दिस एंगल, ये क्या है दोस्तों, ये हमारा सेंट्रल एंगल है, बराबर। मैं थोड़ा नाम लिख दूं इसका, एंगल नाम कैसे लिखेंगे, D C E, okay. D C E जो है, this is my central angle and the measurement of this angle is 70 degree. अपने मन से लिखा क्या, नहीं, it is given in the in this figure, okay. ये मैंने लिख दिया, ठीक है। अब क्योंकि हमें मालूम है कि सेंट्रल एंगल के करस्पॉन्डिंग में जो माइनर आर्क होता है वो हमारा सेंट्रल एंगल के मेजरमेंट के इक्वल होता है, बराबर। तो देखो यहाँ पर क्या होगा, अभी ध्यान से थोड़ा समझिएगा। देखिए अभी हम ना छोटे वाले सर्कल की बात कर रहे हैं, कौन से सर्कल की, छोटे वाले सर्कल की, ठीक है। तो ये क्या है बच्चों, ये हमारा, ये हमारा सेंट्रल एंगल है। तो इसके करस्पॉन्डिंग में ये जो आर्क होगा A B, arc A B, ठीक है, तो इसका मेजरमेंट कितना हो जाएगा, 70 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि अभी हमने पीछे देखा था कि माइनर आर्क का मेजरमेंट सेंट्रल एंगल के बराबर होता है, है ना। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, देखो यहाँ पे हम एक बात लिख सकते हैं कि measure of arc which arc A B, अब क्योंकि ये माइनर आर्क है तो हम ए बी करके लिख सकते हैं, ठीक है। Measure of arc A B ये कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हमारा 70 डिग्री हो जाएगा। वाई? बिकॉज ये सेंट्रल एंगल के करस्पॉन्डिंग में माइनर आर्क है, ओके। चलो यहाँ तक तो समझ में आ गया। फिर उसके बाद यहाँ पे जो बड़ा वाला हमारा सर्कल है ना, हम इसकी बात करेंगे, बड़े वाले सर्कल यानी कि इसकी, ठीक है। तो अब देखो ये है हमारा सेंट्रल एंगल, अब इसके करस्पॉन्डिंग में, अब ये छोटा वाला सर्कल भूल जाओ, ठीक है, बड़े वाले सर्कल के ऊपर आप लोग ध्यान देना। तो देखो बड़े वाले सर्कल में ये क्या है दोस्तों, ये आर्क है, है ना, इसके देखो सेंट्रल एंगल के करस्पॉन्डिंग में ये रहा आर्क, बराबर। तो इस आर्क का मेजरमेंट भी कितना हो जाएगा, 70 डिग्री हो जाएगा। वाई? बिकॉज सेंट्रल एंगल के करस्पॉन्डिंग में ये माइनर आर्क है, है कि नहीं। तो यहाँ पर देखो हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे कि measure of arc which arc, देखो इसका नाम बताओ डीई, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है दोस्तों DE which is equal to, ये भी हो जाएगा हमारा 70 डिग्री का, ओके। समझ में आया इतना? चलो यहाँ तक समझ गए, अच्छी बात है। अब हम थोड़ा और आगे चलते हैं, कुछ और बातें समझते हैं। अभी इस, अभी ये बाकी है, यहाँ से आपको एक, एक चीज बताने वाली हूँ, कॉन्ग्रुएंसी, ठीक है। पहले इधर का भी लिख लेने दो, फिर आपको समझाती हूँ, ठीक है। तो अभी हम ये वाला कलर ले लेते हैं, अलग-अलग कलर लेके बता रही हूँ ताकि आप फोकस कर पाओ। चलो अब हम बात करने वाले हैं ये वाले सेंट्रल एंगल की। देखो ये हमारा क्या है दोस्तों, ये हमारा सेंट्रल एंगल है। अभी हम छोटे वाले, अ, ये सर्कल की बात कर रहे हैं, ठीक है, ये हमारा सेंट्रल एंगल है, ओके।
एंगल का नाम क्या है, मैं जरा लिख दूं यहाँ पे नाम, आइए नाम लिखते हैं जरा हमारे एंगल का। एंगल बोलो क्या होगा, एफ सी जी, ठीक है, जो है 70 डिग्री का, और ये है हमारा सेंट्रल एंगल, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो आप देखो छोटे वाले सर्कल में आप देखना इसके करस्पॉन्डिंग में माइनर आर्क क्या है दोस्तों, यहाँ पे कुछ नाम नहीं दिया है, लो मैंने इधर पी ले लिया, इधर मैं क्यू ले लेती हूँ, ठीक है। पी क्यू क्या है, पी क्यू है हमारा आर्क ऑफ, मतलब आर्क है, माइनर आर्क है, ओके। तो इसका मेजरमेंट कितना हो जाएगा, आप सेंट्रल एंगल के करस्पॉन्डिंग में माइनर आर्क है ना, तो ये भी हमारा 70 डिग्री का ही होगा। तो हम क्या लिखेंगे, measure of arc P Q, बोलो कितना हो जाएगा दोस्तों, तो ये हो जाएगा हमारा 70 डिग्री का, ठीक है। फिर हम थोड़ा आगे चलते हैं और हम यहाँ पे बात करते हैं बड़े वाले सर्कल में, ठीक है। तो बड़े वाले सर्कल में देखो, अब ये बड़े वाले सर्कल के लिए ये सेंट्रल एंगल है और ये हमारा माइनर आर्क हो जाएगा, यानी कि एफ जी। तो इसका मेजरमेंट कितना होगा भाई, ये हो जाएगा मेजर ऑफ आर्क, बोलो एफ जी, बोलो ये भी कितना हो जाएगा, ये भी होगा हमारा 70 डिग्री। क्यों, क्योंकि ये सेंट्रल एंगल के करस्पॉन्डिंग में आर्क है, है ना। चलो यहाँ तक आपको समझ में आया। अब देखो ध्यान से, इसमें मैं आपको कुछ रिलेशन बताने वाली हूँ, अब ध्यान से समझिएगा। देखिए ये वाले आर्क का मेजरमेंट भी है 70 डिग्री, ये वाले आर्क का भी मेजरमेंट है 70 डिग्री। तो क्या हम इन दोनों आर्क्स को करस्पॉन्डिंग आर्क, करस्पॉन्डिंग नहीं, कॉन्ग्रुएंट आर्क बोल सकते हैं क्या? क्या ये दोनों आर्क कॉन्ग्रुएंट है? आपको क्या लगता है? देखो कौन कौन से आर्क मैंने लिए हैं, आर्क ए बी और ये डी। अब दोनों का मेजरमेंट क्या है भाई, 70 70 डिग्री है, तो क्या हम इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट बोल दें? यस और नो? नहीं बोलेंगे, ये बात गलत हो जाएगी। आपको लगेगा थोड़ी देर के लिए, आपको लगेगा ये भी है 70, ये भी है 70, तो बोल दो ना कॉन्ग्रुएंट। क्यों कॉन्ग्रुएंट नहीं हो सकते? तो इसके पीछे का कारण है दोस्तों। क्या कारण है? देखो मेजरमेंट तो देखो, पहली बात तो ये आप समझो, कॉन्ग्रुएंट के लिए ना कंडीशन क्या होती है कि दो फिगर्स को हम कब कॉन्ग्रुएंट कहेंगे, जब उनका शेप एंड साइज दोनों सेम होगा। यस एवरीवन, देखो मेजरमेंट तो इक्वल होना चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ इसका जो लेंथ है ना, यानी जो इसका साइज है वो भी इक्वल होना चाहिए, लेकिन इसमें ऐसा नहीं हो रहा है। देखो इसका साइज छोटा है, इसका लेंथ बड़ा है, है ना, इसीलिए ये दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट नहीं हो सकते। जी हाँ बिल्कुल, ये कॉन्ग्रुएंट नहीं है। यानी कॉन्ग्रुएंट होने के लिए क्या करना पड़ेगा, दोनों का जो रेडियस है ना बच्चे वो सेम होना चाहिए, ठीक है। जैसे अभी मैं आपको बताती हूँ, यहाँ पर देखो, यहाँ पर है measure of arc A B which is 70 degree and measure of arc P Q which is 70 degree. तो आप देखो कौन कौन से आर्क की मैं बात कर रही हूँ, अभी ध्यान दीजिएगा। मैंने यहाँ पे ये आर्क ए बी की बात कर रही हूँ और आर्क पी क्यू की बात कर रही हूँ। तो अब देखो भाई दोनों का मेजरमेंट है 70 70 डिग्री और दोनों का जो रेडियस है ना, radius it is also same. देखो यहाँ पे इसका भी रेडियस इतना ही है क्योंकि सेम सर्कल की बात चल रही है, और इसका भी रेडियस क्या है बच्चे, सेम है। यानी हम इन दोनों सर्कल्स को कह सकते हैं कि सर्कल्स नहीं आर्क को, इन दोनों को हम यहाँ पे कह सकते हैं कॉन्ग्रुएंट, क्योंकि यहाँ पे दोनों का शेप भी सेम है, इसके साथ ही जो उनका साइज है दोस्तों वो भी यहाँ पे सेम है, ठीक है, क्योंकि एक ही सर्कल में आ रहे हैं ना, तो इसीलिए हम इनको क्या कह सकते हैं, कॉन्ग्रुएंट कह सकते हैं। समझ में आया? यानी कि देखो कॉन्ग्रुएंट होने के लिए क्या होना चाहिए? मेजरमेंट तो इक्वल होना चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ सर्कल का जो रेडियस है ना वो भी सेम होना चाहिए। जैसे इसमें आप देख सकते हो सर्कल का रेडियस क्या है, सेम है, इसीलिए हम इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट कहेंगे। वैसे ही देखो ये वाला आर्क और ये वाला आर्क, कौन कौन से आर्क की मैं बात कर रही हूँ जरा आपको समझाती हूँ। देखिए <clears throat> ये वाले आर्क की मैं बात कर रही हूँ, देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, आर्क डी ई, यानी कि इस आर्क की बात कर रही हूँ, और आर्क एफ जी, देखो भाई इस आर्क की बात कर रही हूँ। देखो सेम सर्कल के आर्क है और दोनों के दोनों 70 डिग्री के हैं, यानी मेजर, मेजर दोनों का सेम है, मेजरमेंट दोनों का सेम है। इसके साथ ही दोनों का जो रेडियस है ना बच्चों, इट इज आल्सो सेम. देखो यहाँ पे रेडियस, इसका भी रेडियस दोनों का सेम है ना, इसीलिए हम इन दोनों आर्क को कह सकते हैं कॉन्ग्रुएंट आर्क्स, यानी ये दोनों हमारे कॉन्ग्रुएंट आर्क्स हैं, जबकि ये दोनों आपस में नहीं हो सकते और ये दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट नहीं हो सकते। यानी यहाँ से हमको एक बात मालूम पड़ी, क्या बात मालूम पड़ी कि टू आर्क्स आर कॉन्ग्रुएंट, मतलब दो आर्क्स कॉन्ग्रुएंट हो सकते हैं इफ, समझिएगा कब हो सकते हैं, जब देयर मेजर्स एंड मेजर्स तो इक्वल होना चाहिए, बट इसी के साथ ही जो आपका रेडिया यानी कि रेडियस है ना दोस्तों, वो भी हमारा इक्वल होना चाहिए। ठीक है, समझ में आ गया? तो ये बातें आप ध्यान रखिएगा, बस मेजर इक्वल होने से काम नहीं होगा, रेडियस भी वहां पे क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। ठीक है, <clears throat> चलो तो ये समझ गए कॉन्ग्रुएंस ऑफ आर्क, कब होंगे आर्क हमारे कॉन्ग्रुएंट, क्लियर हुआ? ठीक है, मेजर तो होना ही चाहिए, इसके साथ साथ क्या होना चाहिए, हाँ बिल्कुल रेडियस भी सेम होना चाहिए। ठीक है, अच्छा मुझे एक बात बताओ, यहाँ पर मैं ये वाला आर्क ले लेती हूँ, कौन सा आर्क, जे आई। ठीक है, तो इस आर्क का मेजरमेंट कितना होगा भाई, 40 डिग्री होगा, हम देख सकते हैं। ठीक है, तो अभी देखो इसका रेडियस और इसका रेडियस दोनों का सेम है, लेकिन मेजरमेंट अलग अलग है, तो क्या ये दोनों को हम कॉन्ग्रुएंट कहेंगे? नहीं, दोनों सेम होना चाहिए भाई, मेजरमेंट भी और रेडियस भी, लेकिन इसका मेजरमेंट है 70, ये है 40, यानी कि इक्वल नहीं हो सकते, रेडियस भले ही सेम हो लेकिन मेजरमेंट तो अलग है ना, तो इसीलिए कॉन्ग्रुएंट नहीं होंगे। ठीक है, चलो तो ये समझ गए आप लोग। अब मैं यहाँ पे बात करने वाली हूँ कुछ और चीजों की, property of sum of sum of measure of arcs. ठीक है, अब इसमें क्या है दोस्तों, आ जाइए जरा हम समझते हैं। आप देख सकते हो आपके सामने है सर्कल, और सर्कल के ऊपर कई सारे पॉइंट्स भी लिखे गए हैं, B C D E E, B C D E A, अच्छा A B C D E. ठीक है, तो अब इसमें हम क्या देखने वाले हैं, देखो मैं आपको बताती हूँ, जो हमारे आर्क्स होते हैं ना, अब उनको लिखने का तरीका है, मतलब अगर हमें दो आर्क को प्लस करना है या फिर माइनस करना है, हम कैसे लिखेंगे उसको, ठीक है, क्योंकि लिखने में गड़बड़ हम कर सकते हैं, इसलिए इसको भी समझ लेना बहुत जरूरी है। तो मैं इसको थोड़ा छोटा करूंगी, ये सर्कल काफी बड़ा दिख रहा है मुझे। देखो क्या होगा, मैं ना यहाँ पे देखो इसको ऐसे लिख सकती हूँ, मेजर ऑफ आर्क, मैंने लिखा ए, अरे भैया कहाँ जा रहे हैं, ए बी सी, देखो मैंने यहाँ पे लिखा measure of arc A B C plus measure of arc C D E, C C D E which is equal to measure of arc. अब मैं क्या लिखूं, देखो यहाँ पे सवाल ये उठता है, मैंने कौन कौन से आर्क को प्लस किया है, जरा आप ध्यान दीजिएगा। मैंने यहाँ पे दो आर्क्स को प्लस किया है दोस्तों। कौन कौन से आर्क्स हैं हमारे, एक तो है हमारा आर्क ए बी सी, ठीक है, फिर मैंने दूसरा आर्क ले लिया सी डी ई, देखो ये वाला आर्क लिया सी डी ई, बराबर। तो अब मुझे क्या करना है, मैंने दोनों आर्क को लेकर के प्लस कर दिया, देखो इसको प्लस किया और फिर यहाँ से सी डी ई को प्लस किया, बराबर। तो अब ये किसके इक्वल होगा, तो देखो आर्क जो है वो हम मैक्सिमम थ्री लेटर से ही दिखा सकते हैं, मिनिमम तो टू रहेगा, ठीक है। माइनर आर्क जब हम दिखाएंगे तो दो लेटर से भी दिखा सकते हैं, लेकिन जब मेजर आर्क की बात आएगी तो वो मैक्सिमम मतलब ज़्यादा से ज़्यादा तीन लेटर्स ही हो सकते हैं, चार लेटर्स नहीं हो सकते या फिर पांच नहीं हो सकते। आप सोचो कि यहाँ से यहाँ तक दिखाना है तो हम ऐसे कर देते हैं arc A B C D E, नहीं भाई गलत हो जाएगा, आपको तीन लेटर से ही दिखाना पड़ेगा। तो तीन लेटर्स आप मतलब कोई भी यूज कर सकते हो, लास्ट के तो सेम रहेंगे, ए और ई तो सेम रहेंगे, बाकी बीच में आपको बी रखना है तो बी रखो, ये सी रखना है तो सी रखो, डी रखना है तो डी रखो, आपकी मर्जी। तो क्या हम इसको कैसे लिखेंगे, हम ऐसे लिख देते हैं ए बी ई करके लिख देते हैं, ठीक है। तो ये किसके इक्वल हो जाएगा बच्चे, ये हमारा ए बी ई के इक्वल हो जाएगा, ओके। तो इस प्रकार से इसको लिखा जाता है। चलो कुछ और समझते हैं। देखिए यहां पर मैंने लिखा, क्या लिखा, measure of arc D E plus measure of arc, मैंने क्या लिखा, देखो ई ए, बराबर, मैंने यहाँ पे लिखा ई ए। अब ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो मेजर ऑफ आर्क, देखो मैंने कौन कौन से आर्क को प्लस किया है, मैंने यहाँ पे लिया आर्क डी ई, ठीक है, फिर मैंने यहाँ पे आर्क लिया ए ई, बराबर। अब इन दोनों को मैंने प्लस किया तो मैं अभी इसका टोटल कैसे लिख सकती हूँ, यानी किसके इक्वल हो जाएगा, तो ये पूरा आर्क मुझे लिखना पड़ेगा। इसका नाम कैसे लिखूंगी, ए ई डी लिख दूंगी सिंपल। यहाँ पे मैंने लिख दिया आर्क ए ई डी, समझ में आया? तो ऐसे करके लिखा जाता है। यहाँ पे एक और लास्ट हम देख लेते फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे, है ना, आगे वाला कॉन्सेप्ट देखेंगे। चलो मैंने यहाँ पे लिखा मेजर ऑफ आर्क, ध्यान समझना, मैंने यहाँ पे लिखा आर्क, अम, क्या लिखा ए ई डी, ठीक है, A E D, arc A E D, रुको, प्लस मेजर ऑफ आर्क, मैंने लिखा ए ई डी, फिर मैंने लिख दिया ई डी, ठीक है, रुको ए ई डी, और फिर मैंने लिखा ई डी सी, मैंने यहाँ पे लिखा दोस्तों आर्क ई डी सी, बराबर। अब देखो यहाँ पर मैंने कौन कौन से आर्क लिए हैं, जरा आप ध्यान दीजिएगा। मैंने यहाँ पे ये वाला आर्क लिया ए ई डी, फिर उसके बाद मैंने ई डी सी ले लिया, ठीक है। तो मैंने देखो यहाँ पे ये वाला जो हिस्सा है ना, ये दो दो बार ले लिया है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगी, मैं इसको ऐसे लिखूंगी तो चलेगा क्या, मैं कैसे लिखूंगी, ए बी ए, रुको ए ई डी करके अगर मैं ऐसे लिखूं, क्या लिख सकती हूँ, देखो ए डी एक, रुको एक मिनट, ए ई डी, ओके, यहाँ पर मैंने लिखा ए ई सी, सी तक मैंने लिया था ना, चलो मैंने यहाँ पे लिख दिया एंगल, एंगल नहीं, आर्क ए ई सी। तो क्या ये बात यहाँ पर सही है? देखो ये तो राइट था, ये भी राइट था, लेकिन क्या हम इसको राइट कह सकते हैं? तो आपका जवाब होगा नहीं। क्यों नहीं हमने कहा? क्योंकि देखो इसके पीछे का कारण था। क्या कारण था? मैंने यहाँ पे लिखा measure of arc A E D, कौन कौन से आर्क लिए ध्यान देना, measure of arc A E D, लो भैया मैंने ये ले लिया। फिर मैंने क्या लिखा, measure of arc E D C, देख रहे हो। फिर मैंने दूसरे नंबर पे कौन सा आर्क लिया, ये ई डी सी, और मैंने क्या लिखा, measure of arc A E C, यानी ये पूरा के पूरा आर्क यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। तो आप कहेंगे सही तो है, ये पूरा मैंने लिख दिया, हो तो गया, लेकिन गलत, क्योंकि यहाँ पे देखो ये वाला जो हिस्सा है ना, ये दो बार आया है। देखो यहाँ पे ये दोनों में आया है, इस वाले में भी आया है, देखो ये वाला जो हिस्सा है आपका, ये ए, ये वाले आर्क में भी आया है और इसमें भी आया है, तो इसको हम ऐसे नहीं लिख सकते, ये गलत हो जाएगा। समझ में आया? तो ये बात आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। बस यहाँ से इतनी बातें ध्यान में रखनी है कि कैसे आर्क को लिखना होता है। अगर हम आर्क को प्लस कर रहे हैं तो कैसे प्लस करके दिखाना होता है, ये तो सिंपल सी बात है, ये तो हमें आता है, प्लस माइनस तो हम पहले से करते हुए आ रहे हैं, है ना, तो आप कर ही लेंगे I think. चलो यहाँ तक समझ में आ गया। अब हम चलते हैं थोड़ा सा आगे और बस ये लास्ट है, ये प्रॉपर्टीज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे एंड then ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम दो थियरम समझने वाले हैं, theorem number one and theorem number two, ठीक है। इसका प्रूफ देखने की कोई आवश्यकता नहीं है, बस हम इसका क्या करेंगे, इसका जो कॉन्सेप्ट है ना वो हम समझ लेते हैं और जब हमारे क्वेश्चन में ये आएगा तो हम इसका यूज कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। चलो फटाक से हम इसको पढ़ते हैं एक बार, जल्दी से आ जाओ। देखो इसमें क्या लिखा हुआ है कि the chords corresponding to congruent arc of a circle are congruent, यानी कहने का मतलब क्या है, आप देख सकते हो हमारे पास एक सर्कल है, ठीक है। अब सर्कल में क्या-क्या बने हुए हैं बोलो जल्दी से। सर्कल में यहाँ पे देखो कोड्स बने हुए हैं, ये देखो ये पहला कोड है ईडी, ईडी हमारा क्या है, कोड, कोड आपको पता है ना, ये ईडी क्या है भाई, ईडी हमारा कोड है। ये देखो बच्चों एसी हमारा कोड है, ठीक है। और यहाँ पे आपको आर्क भी दिखाई दे रहे होंगे, कहाँ पे आर्क दिखाई दे रहे हैं, देखो ये तो एक ये एक ये वाला आर्क और दूसरा ये वाला आर्क, ठीक है। अभी जो थियरम है ना, थियरम नंबर वन, ये हमें क्या कहता है कि the chords corresponding to congruent arc, यानी कहने का मतलब क्या है, देखो जैसे मान लीजिए हमारे सामने ये फिगर है और इसमें क्या बोला गया है कि ये जो दोनों आर्क है ना, जैसे कि मैं यहाँ पे लिखती हूँ कि मेजर ऑफ आर्क, चलो नाम लिखते हैं, इस वाले आर्क का नाम हम कैसे लिखेंगे, देखो ए सी भी लिख सकते हो, ए पी सी भी लिख सकते हो, चलेगा। तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ ए पी सी, ठीक है। ये कॉन्ग्रुएंट है, किसके कॉन्ग्रुएंट है दोस्तों, तो measure of arc which arc, ये वाला आर्क, ठीक है। इसका नाम डी ई भी लिख सकते हो, D Q, D Q E भी लिख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया डी क्यू ई। तो अगर ऐसा है, मान लीजिए अगर ऐसा है किसी सर्कल में आप देख रहे हो कि वहां पर जो आर्क है ना, ठीक है, अगर वो आपस में कॉन्ग्रुएंट है तो उनके करस्पॉन्डिंग में जो कोड्स रहेंगे वो भी आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे। तो बोलो करस्पॉन्डिंग में कौन कौन से कोड्स हैं, तो देखो इस आर्क के करस्पॉन्डिंग में कौन सा कोड है भाई, देखो यहाँ पर ये वाला कोड ए सी, यानी कि यहाँ पर क्या होगा, ये जो कोड ए सी है ना दोस्तों, ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। किसके कॉन्ग्रुएंट होगा? तो ये वाला मेरा आर्क है, अब इसके करस्पॉन्डिंग में कौन सा कोड है? ई डी, ये इसके कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे कोड ई डी। समझ में आया? तो ये बात हो जाती है। अब एक बार ये स्टेटमेंट पढ़ो, समझ में आ जाएगा आप सभी लोगों को। The chords corresponding to congruent arc, यानी कॉन्ग्रुएंट आर्क के जो करस्पॉन्डिंग में कोड्स रहेंगे ना, वो क्या होते हैं? वो होते हैं कॉन्ग्रुएंट, ठीक है। अब जो दूसरा थियरम है वो जस्ट इसका अपोजिट है, ये है थियरम नंबर टू। जैसे इसमें जो इफ के बाद है ना, इफ के बाद वो हमारा दिन के बाद आ जाएगा। देखो मैं आपको बताती हूँ, जैसे कि मान लीजिए आपके पास एक सर्कल है, ठीक है। अब सर्कल में आपने ये चीज देखी, क्या देखा कि सर्कल में ना इफ जो कोड्स थे, देखो कोड कौन सा कोड हम ले लेते हैं, एस आर, ठीक है। एस आर जो है ये कॉन्ग्रुएंट है, किसके कॉन्ग्रुएंट है? दूसरा कोड ले लो, ये देखो पी क्यू, ठीक है, कोड पी क्यू की ये कॉन्ग्रुएंट है। अगर ऐसा आप देखते हो देन क्या होगा, देन ये हो जाएगा कि उसके करस्पॉन्डिंग में जो आर्क्स है ना वो भी आपस में क्या हो जाएंगे दोस्तों, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। तो देखो ये वाला जो हमारा कोड है, आप ध्यान दीजिएगा, एस आर, इसके करस्पॉन्डिंग में कौन सा आर्क है, एस एन आर, ओके। तो यहाँ पे हम लिखेंगे measure of arc S N R, ठीक है, इसके कॉन्ग्रुएंट में कौन सा वाला आर्क हो जाएगा, तो मेजर आर्क, चलो बताओ इसके करस्पॉन्डिंग कौन सा आर्क है भाई, ये पी एम क्यू है ना, तो यहाँ पे हम लिख देंगे आर्क पी एम क्यू, ठीक है। समझ में आ गया आप सभी लोगों को, तो ये बात है, ठीक। तो ये दोनों थ्योरम्स आप ध्यान रखिएगा। देखो आपको एक बार फिर से बताती हूँ, हमारे पास एक सर्कल है, सर्कल में हमने क्या देखा कि उसके जो ये है ना आर्क, ठीक है, दो आर्क्स क्या है आपस में कॉन्ग्रुएंट है, तो उनके करस्पॉन्डिंग में जो बनने वाले कोड्स रहेंगे वो भी आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे। वैसे ही अगर हम ये देखते हैं कि कोड्स कॉन्ग्रुएंट है तो करस्पॉन्डिंग में बनने वाले आर्क्स क्या होंगे, कॉन्ग्रुएंट होंगे, ठीक है। ये हमारे थ्योरम्स ने हमें बताया है, दो थ्योरम्स ने। Your first theorem is this और सेकंड थ्योरम इज दिस, ठीक है। सेकंड थ्योरम में देखो क्या लिखा हुआ है, पढ़ करके बता देती हूँ। करस्पॉन्डिंग आर्क्स, अरे भाई मिटे ना मिटे ना मिटे ना, मिट गया तो फिर लो कोई बात नहीं, फिर से हम इसको ला लेंगे, मिट गया तो मिटने दो। देखो corresponding arcs of congruent chords of a circle are congruent, यानी करस्पॉन्डिंग आर्क्स जो रहेंगे कॉन्ग्रुएंट कोड्स के, कॉन्ग्रुएंट कोड्स के करस्पॉन्डिंग आर्क क्या होते हैं, आपस में कॉन्ग्रुएंट होते हैं, ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया? यस एवरीवन। तो यहाँ पे हमने जितना भी बेसिक था हमारे Practice Set 3.3 के रिलेटेड वो सब कुछ हमने कवर कर लिया है। तो चलो एक बार फटाफट से हम लोग रिवाइज करेंगे ये छह पॉइंट्स की मदद से। तो सब लोग तैयार हो? अभी तक हमने जितना पढ़ा सबके सब रिवाइज करेंगे। पहले मैंने आपको आर्क के बारे में बताया था, वो क्या होता है, पार्ट ऑफ अ सर्कल, ठीक है। चलो यहाँ पे first point, an angle whose vertex is the centre of a circle is called central angle. Central angle हम किसको कहते हैं, तो उस एंगल को कहते हैं जिसका सेंटर क्या होगा, जिसका वर्टेक्स क्या होगा, सेंटर ऑफ अ सर्कल, ठीक है। फिर हमने क्या देखा, definition of measure of an arc, है ना, आर्क का मेजरमेंट हम किस प्रकार से कर सकते हैं। तो हमने देखा अगर हमें अगर हमें मेजर आर्क का मेजरमेंट निकालना है तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 360 में से माइनर आर्क के मेजरमेंट को माइनस कर दो, या फिर माइनर आर्क का मेजरमेंट निकालना है तो 360 में से मेजर आर्क के मेजर आर्क के मेजरमेंट को माइनस कर दो। It's very simple है ना, ये तो आप कर सकते हो। और तीसरी बात हमने क्या देखी थी कि measure of a semi circle is, बोलो कितना होता है, मतलब जो सेमी सर्कल का मेजरमेंट है वो कितना होता है 180 डिग्री, ठीक है। तो वैसे ही जो हमारा सेमी सर्कुलर आर्क होगा उसका भी मेजरमेंट हो जाएगा 180 डिग्री, है ना, सिंपल। फिर उसके बाद देखो when two arcs of the same radius and same measure they are congruent, यानी देखो मैंने आपको बताया था जब दो आर्क हैं और दोनों का रेडियस सेम है एज वेल एज मेजर अगर सेम है तो फिर ऐसे आर्क्स को हम लोग क्या कहेंगे दोस्तों, कॉन्ग्रुएंट आर्क कहेंगे, ठीक है। फिर हमने क्या देखा था, फिर हमने ज्यादा कुछ नहीं देखा था, आ, आ, ये वाली बात हमने देखी थी, मैंने आपको बताया था ना प्रॉपर्टी सम करने पे, जैसे मैंने आपको बताया, देखो यहाँ पे सपोज करो वी हैव अ सर्कल, ठीक है, जिसके पॉइंट क्या है, पॉइंट से यहाँ पे कॉमन है A B C C D. चलो मैंने यहाँ पे ए ले लिया, यहाँ पे मैंने बी ले लिया, यहाँ पे मैंने सी ले लिया, फिर क्या है सी डी ई, चलो मैंने यहाँ पे डी ले लिया और यहाँ पे ई ले लिया, ठीक है ना दोस्तों। तो अब क्या होगा देखिएगा, यहाँ पे um, क्या होगा देखो, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं A B C plus C D E, है ना, दोनों मिलाकर के किसके इक्वल हो जाएगा ए सी ई के। नहीं समझ में आया ना, कुछ नहीं समझा, मैं बता रही हूँ, मैं बता रही हूँ, ये तो मैंने पीछे बताया भी था, एक बार फिर से हम देख लेते हैं। देखो इसको हम ऐसे करके लिख सकते हैं दोस्तों, कैसे लिख सकते हैं देखो, यहाँ पे जो हमारा measure of arc A B C है ना, ए बी सी, ठीक है, arc A B C plus measure of arc क्या लिखा था सी डी ई, रुको यहाँ मैंने लिख दिया सी डी ई। अब ये किसके इक्वल होगा आप खुद बताओगे, खुद खुद आप लोग आंसर दोगे। मैंने क्या लिखा है measure of arc A B C, फिर मैंने लिखा है measure of arc C D E, देखो मैंने क्या लिखा है बच्चे सी डी ई, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो हम लिख सकते हैं ये इक्वल हो जाएगा मेजर ऑफ आर्क। अब ये पूरा उठा करके लिख दो, आप कैसे भी लिख सकते हो, ए सी ई लिखो, ए बी ई लिखो तो चलेगा, ए मतलब देखो लास्ट में ये दोनों तो आने ही चाहिए, ये स्टार्टिंग में और ये लास्ट में तो आना ही चाहिए, ए और ई तो आएगा ही। अब बीच में क्या लाना है वो आप डिसाइड कर लो, सी भी ला सकते हो, बी भी ला सकते हो, डी भी ला सकते हो, आपकी मर्जी। तो क्या लाओगे, चलो यहाँ पे सी लिखा हुआ है तो हम सी ला देते हैं, ठीक है, समझ गए। फिर अगला है आर्क ऑफ द सेम और congruent circle are equal if the related chords are congruent. समझ में आया, वही जो मैंने आपको थ्योरम बताया था बस वही है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये तो हमने कंप्लीट कर लिया है ना, हम्म, यही तो है आर्क ऑफ द सेम और कॉन्ग्रुएंट सर्कल, मतलब congruent circle are equal if the related chords are congruent. यानी कहने का मतलब क्या है, जो हमारे आर्क्स रहेंगे सेम और कॉन्ग्रुएंट सर्कल के वो इक्वल होंगे जब उनके रिलेटेड कोर्ड्स आपस में क्या होंगे, कॉन्ग्रुएंट होंगे, ठीक है। चलो ये पॉइंट भी अगर आपको समझ में नहीं आता है तो भी चिंता मत करो, क्वेश्चन तो आप इजीली सॉल्व कर लो कर लोगे। और मैंने आपको सारी चीजें बता भी दी हैं, है ना, तो इसके ऊपर आप ज्यादा दिमाग मत लगाओ, ये थोड़ा सा इधर उधर करके लिखा हुआ है, फिर भी मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ, समझना चाहते हो तो समझो क्या लिखा है। देखो आर्क ऑफ द सेम और कॉन्ग्रुएंट सर्कल, मतलब मान लीजिए आपके पास कोई कॉन्ग्रुएंट सर्कल है, उसके जो आर्क रहेंगे ना, ठीक है, वो क्या होंगे, इक्वल हो सकते हैं। कब, if the related chords are congruent, अगर उनके रिलेटेड कोर्ड्स क्या होंगे बच्चे, कॉन्ग्रुएंट होंगे, ठीक है। तो ये हो गया।
चलो तो यहाँ तक मैंने आपको बता दिया और बस इतनी ही बातें थी इसके बेसिक में। I hope so समझ में आ गया होगा। अभी नेक्स्ट लेक्चर से हम क्या करेंगे, Practice Set 3.3 के क्वेश्चंस को स्टार्ट करेंगे। और Practice Set 3.3 में ना ज्यादा क्वेश्चंस दिए भी नहीं है, बस इसका बेसिक ही इतना बड़ा था, बाकी क्वेश्चंस तो बहुत ईजी है, ठीक है। हम उनको सॉल्व कर लेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर यानी कि लेक्चर नंबर 8 में, ठीक है दोस्तों। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, सारी चीज़ें समझ में आए कि नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर आप बताइएगा। और इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, या फिर जो हमारा एप्लीकेशन है Sk Class नाम से, आप इसको भी डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर भी आपको पीडीएफ मिल जाएगा फ्री वाले फोल्डर में, ठीक है। और ये हमारे इंस्टाग्राम आईडी है, यहाँ पर भी आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, चलो बाय एवरीवन।